उत्तर प्रिदेश के बिजनौर में महिला एस पे विधायक की दबंगई के आगे पूरी पुलिस फोस ने घुटने टेक दिये विधायक के घर को पुलिस ने क्यों घेरा और क्या है ये पूरा मामला देखिए रिपोर्ट विधायक के घर के बाहर पुलिस लौ एंड ओर्डर समालते एडियम साहब गेट पर पुलिस से भिड़ते विधायक के समठक किसी विधायक के घर इतनी पुलिस की तैना थी शायद ही कभी देखी हो पूरी खबर हम आपको आगे बताएंगे लेकिन पहले ये पूरी तस्वीर देख लीजिए फिल्मी अंदाज में समर्थक अपने विधायक के लिए मरने मारने पर उतारू है पुलिस की मजाद जो केट के अंदर खुश जाए घंटों पुलिस और बेकाबू समर्थकों में नूरा कुष्टी होती रही फिर जैसे तैसे महज पांच पुलिस करमी विधायक के घर के अंदर खुशे अब इस पर महिला नेता की दबंगई देखिए अब आपको बताते हैं क्या है पूरा माजरा इस महिला विधायक के पदी उधे वीरा जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव लड़ रहे है इन पर दो जिला पंचायतों के सदस्य को अगवा करने का आरोप है जिसकी तलाशी के लिए पुलिस जिला कोट का आदेश लेकर विधायक के घर पहुँच गई लेकिन यहाँ पहुचकर यूपे पुलिस समर्थकों की गुंडा गर्दी के आगे घंटों लाजार बनी रही और जब अंदर खुसी तो वहाँ भी समर्थक देरा जमाए हुए थे पुलिस ने किड्नेप सदस्नेओं की तलाशी के लिए घर का कोना कोना तलाश डाला सुभा के पीछे, घर के कमरे, मकान की चट, किचन और यहाँ तक की बातरूम ऐसी कोई जगह नहीं, जहां तलाशी ना ली गई हो, लेकिन हाथ आये सिर्फ वोटर स्लिप समाजवादी पार्टी ने नगीना से विधायक, मनोज पारस की पत्नी, नीलम पारस को जिला पंचायत के अधक्षपत का उम्मीदवार बनाया है लेकिन महिरा विधायक, रुची वीरा ने अपने पती उधै वीरा को उम्मीदवार के तोर पर खड़ा कर पार्टी से भगावत कर दी 30 दिसंबर को उधै वीरा के खलाब अपहरन का केस दर्ज हुआ और जब पुलिस कोट का वारंट लेकर घर पहुँची तो मैडम विधायक आउट अफ कंट्रोल हो गई आमित रस्तोगी, इंडिया टीवी, बिजनौर